प्यासा कौवा। एक बार गर्मी के दिनों में एक कौवा पानी की तलाश में इधर उधर उड़ रहा था। सूरज चिलचिला रहा था और कौवा थक गया था और उसे पीने के लिए कुछ चाहिए था। कुछ देर उड़ने के बाद कौवे को एक खेत में एक छोटा सा घड़ा दिखाई दिया। आशा के साथ उत्सुक कौवा जांच करने के लिए नीचे उड़ गया। जब कौवा बर्तन के पास पहुंचा तो उसने पाया कि तली में कुछ पानी था, लेकिन मटके का मुंह इतना संकरा था कि कौवा अपनी चोंच से पानी तक नहीं पहुंच सकता था। कौवे ने कोशिश की और कोशिश की, लेकिन उसकी चोंच छेद के माध्यम से पानी तक नहीं पहुंच पाई। निराश कौवा लगभग हार मानने के को तैयार। चतुर कौवे के पास एक विचार था। वह कंकड़ा इकट्ठा करने लगा और उन्हें एक एक करके बर्तन में डालने लगा। जैसे जैसे अधिक से अधिक कंकड़ गिराए गए, जल स्तर बढ़ने लगा। अंत में कई प्रयासों के बाद पानी का स्तर इतना बढ़ गया कि कौवा उससे पानी पी सके। कौवे ने अपनी प्यास बुझाई और अविश्वसनीय रूप से राहत महसूस की। चतुर पक्षी ने महसूस किया कि उसकी दृढ़ता और रचनात्मक सोच ने उसे एक चुनौतीपूर्ण स्थिति से उबरने में मदद की थी। कहानी का नैतिक यह है कि बुद्धि और दृढ़ संकल्प से कठिन समस्याओं को भी हल कर सकते हैं। कौवे की तरह हमें कभी भी उम्मीद नहीं खोनी चाहिए और बाधाओं का सामना करने पर अलग अलग तरीकों की कोशिश करते रहना चाहिए। धैर्य और दृढ़ता के साथ हम अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने का रास्ता खोज सकते हैं, चाहे वे कितने भी चुनौतीपूर्ण क्यों न लगे।